बहुत बहुत स्वागत तस्वीका हमारी यूटूब चैनल स्टूब मीडिया में महीरास राब देख रहे हैं स्टूब चैनल हम और आप तमाम स्टूडेंस इस क्रोना के कारण कितने परिशानी में हैं परिक्षाओं और नियुक्ति की परिक्षाओं को लेकर कि अधी हम बात करें तो सब चीज ठब परें है बिहार की हम खास करके बात करते हैं इस वीडियो में तो बिहार के जो एजुकेशन मिनिस्टर है विजय कुमार चौधरी ची हम लोग इंतिजार कर रहे हैं कि सर पर्मिशन देंगे उसके बाद से गवर्नर आफिस से पर्मिशन मिल जाएगी इनके पर्मिशन देने के बाद ही उसके बाद से एजुकेशन डिपार्टमेंट है वो भी permission दे देगी तो साइद अगस्त में universities की तमाम परिक्षा है जो सालों से pending परिक्षा है सालों से मतलब की 2020 से लेकर की 21 की परिक्षा है अभी नहीं हुई है वो सब शुरू हो जाएगी हम लोग इस उमीद में थे कि शायद जुलाई में परिक्षा शुरू हो थी क्योंकि उनिवर्स्ट भी पूरी तयारी में थी लेकिन जुलाई में नहीं हुआ चलो नहीं हुआ अगस्त में तो कम से कम एक्जाम होना ही चाहिए हम लोग अब इस कायास में है बिहार में उसके प बात आती है परिक्षा और स्टुरेंस के पढ़ाई का तो सेक्योरिटी का इतना बरा मुद्धा उठा दिया जाता है मुझे पता नहीं यह किस हद तक सही है लेकिन सेक्योरिटी के नाम पर तमाम परिक्षा अब तक के होल्ड है और क्लासेज भी कुछ खोले गये हैं तो व उनिवर्स्टी है पिहार में और उनमें जो पेंडिंग एक्जाम्स पर हुए हैं उनके ऊपर दो टुइट किया है इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अगस्त में क्या चांसेज होंगी परिक्षा होने की एक टुइट है जो इंग्लिस में है जिसको टाइम्स ओफ इंदी में हैं आप यहां पर देख लेंगे आप टुटर पर आ करके इनको फॉलो भी कर सकते हैं ताकि एजुकस्या से संबंदी साहरी जानकारी आपको समय समय पर मिलता रहें यहां पर आप देख लिजिए कि पेंडिंग एग्जामिनिशन इनका ओफिसियल यह टूटर अ आप देख पा रहें यहां पर इन्होंने अभी तूट करके बताया लगभग जब विर्यूर को जारे तब से दो घंटे पहले कि पेंडिंग इजामिनिशन इन डिफ्रेंड इन इन इस्टेट और अनलाइकली टू कमिन्स बिफोर सेप्टेंबर यहां पर कहा जा रहा है कि कि तमाम जो पेंडिंग परिक्षाएं हैं मतलब कि जो भी बची हुई है ऐसा कम ही उम्मीद हम कर सकते हैं कि सितंबर से पहले एक्जाम शुरू हो मतलब एकदम से कम आश में हैं कम उमीद हैं हम आपको इसका हिंदी वर्जन भी दिखाएंगे जो इनोंने खुद तूट कि और के सामना के से चाहिएं लेकिन उनकी सेप्टी सब्से जरूरी है यह पर गया है उसके बाद से आपर कहा जारा है कि आखी बच्छ अवीच्छ आपव एटीन प्लस ऑफ एस तुगेर्ट वैक्सीन इहांपर कहा गया है कि 18 प्लस जितने भी छात्र में हैं यह 18 साहल के हैं उनसे रिक्वेस्ट के जाती है कि वो वैक्सीन ले ले अब यहाँ पर हम इनका हिंदी वर्जन आप देख लीचे यहाँ पर कहा जा रहा है कि राज के विभीन विश्चे विद्यालों में इस साल सितंबर से पहले लंबीत परिक्षाएं शुरू होने की संभावना कम है सितंबर से पहले नहीं होगी ऐसा नहीं कहा गया है यह कहा गया है कि पॉसिबिलिटी जो है अगस्ट में एक्जाम शुरू होने का वह बहुत कम है अब इनके अनुसार कितने प्रतिश्चत है जो हम उमीद कर सकते हैं कि अगस्ट में एक्जाम होंगे वो तो यहाँ पर मैं पर आपको क्या लगता है कि अगस्त में चांसे दी जाएगी उनिवर्स्टी उसको परिक्षा लेने के लिए या नहीं अपने अपनी जो रहा है कमेंट में जरूर रखें फिलाल आप इस टुट को आप भी जागर के टुटर पर आप इनका नाम लिगे के सर्च करेंगे तो आ अभारा टाइम्स ने इस रिपोर्ट को अपने अख़वारों में जगत दी है जो यहां पर मेंशन की गई है तो आप देख पा रहे हैं अगस्त में भी परिक्षा होने की अब कम संभावनाएं दीख रही है जैसा कि इस टुट में बताया गया है तो देखते हैं क्या अगल अगलिए